हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे ipc की dhara 186 और 187 के बारे में। यदि आप पिछली धाराओं की वीडियो देखना चाहते हैं, ipc से रिलेटेड पिछली धाराओं की वीडियो यदि देखना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, आई बटन पर क्लिक करने पर उसका लिंक आपको यहां से मिल जाएगा। हम बात करते हैं ipc की dhara 186 के बारे में। ये कहती है लोक सेवक के कृत्यों के निर्वहन में बाधा पहुंचाना। अब इतनी शुद्ध लैंग्वेज कैसे समझ में आएगी? इसका सीधा सीधा मतलब है, ipc की dhara 186 ये कहती है कि यदि कोई सरकारी कर्मचारी, सरकारी अधिकारी है या वो कोई जनप्रतिनिधि है, जनप्रतिनिधि का मतलब जो व्यक्ति चुनाव जीत करके आता है, वो चाहे वो सरपंच हो चाहे फिर वो अन्य कोई व्यक्ति हो, इस प्रकार से है ना, यानी कि सरकारी कर्मचारी, अधिकारी या सरकार से रिलेटेड कोई भी वर्क करने वाला व्यक्ति, उसको हम कहेंगे कि वो सर, वो जो है लोक सेवक है। तो क्या कि लोक सेवक के कार्यों में बाधा पहुंचाना, इसका सीधा सीधा मतलब समझ लें कि यदि कोई व्यक्ति है जो लोक सेवक है और लोक सेवक के नाते वो लोक कृत्यों को कर रहा है, यानी कि जनता की सेवा के लिए उसको रखा गया और वो जनता की सेवा कर रहा है, और ऐसे में कोई व्यक्ति उसको बाधा पहुंचाता है, तब यहां पर ipc की dhara 186 लागू होती है। जो कोई किसी लोक सेवक के लोक कृत्यों के निर्वहन में स्वेच्छया बाधा पहुंचाएगा, बाधा डालेगा, वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि 3 माह तक की हो सकेगी दंडित किया जाएगा, या जुर्माने से जो 500 रुपए तक का हो सकेगा दंडित किया जाएगा, या दोनों से ही उसको दंडित किया जा सकेगा। इस प्रकार से बताती है ipc की dhara 186। अब इसको हम कुछ उदाहरण से भी समझ लेते हैं कि किस प्रकार से बाधा पहुंचाने का तात्पर्य ऐसे कार्यों से है जो हिंसात्मक या हिंसा प्रदर्शन वाली प्रकृति के होते हैं। और यदि और इसके लिए जो एक चीज और है कि इसके लिए बल का प्रयोग करना आवश्यक नहीं है, बल का प्रदर्शन करना मात्र या धमकी देना मात्र ही पर्याप्त हो जाता है कि वह सरकारी कार्य करने वाले किसी लोक सेवक के कृत्यों में जो लोक से लोक कृत्य हैं उनमें वो बाधा पहुंचाता है। उदाहरण है इसका शिव प्रसाद तिवारी बनाम भूप नारायण पाठक का एक उदाहरण है इसमें।
इस मामले में हुआ क्या था कि इस मामले में चपरासी जो है, मतलब कि न्यायालय का चपरासी था, और वह व्यक्ति जो है दो व्यक्तियों को गिरफ्तार करके ला रहा था जो कि अभियुक्त थे। तो अभियुक्त को जो है न्यायालय की तरफ लेकर के जा रहा था गिरफ्तार करके। ऐसे समय में क्या किया कि अभियुक्त ने चार अन्य लोगों को बुला लिया उसको बचाने के लिए। तो चार अन्य लोग आ गए और उस चपरासी से उन चार लोगों ने उस उन अभियुक्तों को बचा लिया। तो ये अभी निर्धारित किया गया है कि वो जो चार लोग थे जिन्होंने अभियुक्त को बचाया और अभियुक्त को छुड़ा करके ले गए, तो कहा यह जाएगा कि वो जो चार लोग थे उन्होंने जो है लोक सेवक के लोक कृत्यों में बाधा पहुंचाई और ipc की dhara 186 के अंतर्गत उनको दंडित किया जाएगा। तो अब हम बात करते हैं ipc की dhara 187 के बारे में। ipc की dhara 187 क्या कहती है? ये कहती है लोक सेवक की सहायता करने का लोप जबकि सहायता देने के लिए विधि द्वारा आबद्ध हो, यानी कि किसी व्यक्ति को लोक सेवक की सहायता के लिए आबद्ध किया गया हो और वह व्यक्ति लोक सेवक की सहायता करने में लोप करे, लोप करेगा मतलब यह है कि उसकी सहायता वो ना करे, तो जो कोई किसी लोक सेवक को उसके लोक कृत्यों के निर्वहन में सहायता देना, सहायता देने या सहायता पहुंचाने के लिए विधि द्वारा आबद्ध किया गया है, कानूनी रूप से उस पर निर्बंधन लगाया गया है कि वो उस व्यक्ति की सहायता करे और वह ऐसा करने में सआशय लोप करेगा, आशय के साथ लोप करेगा, तो वह सादा कारावास से, जिसकी अवधि कितनी हो सकेगी, जिसकी अवधि एक माह तक की हो सकेगी, या जुर्माने से, जुर्माना जो दो सौ रुपए तक का हो सकेगा, दंडित किया जाएगा, या दोनों से ही उसको दंडित किया जा सकेगा। इस प्रकार से ipc की dhara 187 में बताया गया। लेकिन एक सौ सतासी में एक चीज और बताई गई है, थोड़ा सा इसको हम गंभीर करते हैं और गंभीर होने के बाद इसमें सजा के प्रावधान भी बढ़ जाएंगे। क्या है? और यदि ऐसी किसी सहायता की मांग ऐसे लोक सेवक द्वारा जो ऐसी मांग करने के लिए वैध रूप से सक्षम हो, न्यायालय द्वारा, अब देखो न्यायालय की बात आ जाती है यहाँ पे, न्यायालय द्वारा वैध रूप से निकाली गई किसी आदेशिका के निष्पादन में या अपराध किए जाने के निवारण के लिए या बलबे या दंगे को दबाने के लिए या किसी अ-, किसी अपराध के आरोपी को विधिपूर्ण ढंग से अभिरक्षा, अभिरक्षा में जो निकल के भाग गया हो उसको विधिपूर्ण ढंग से गिरफ्तार करने के लिए हो, और उसमें सहायता मांगी गई हो और ऐसी सहायता देने में किसी व्यक्ति के द्वारा लोप किया गया हो, उसको जो अभिरक्षा से भाग के निकल गया है उसको पकड़ने में सहायता नहीं कही की हो, ऐसे जो दो चार मामले हैं, यदि ऐसे मामले होते हैं तो फिर ऐसे व्यक्ति को जो है सादा कारावास से, जिसकी अवधि जो है छह माह तक की हो सकेगी, दंडित किया जाएगा या जुर्माने से जो पांच सौ रुपए तक का हो सकेगा दंडित किया जाएगा या दोनों से ही उसको दंडित किया जा सकेगा। इस प्रकार से हमने आज बात की ipc की धारा 186 और 187 के बारे में। यदि आप ipc से रिलेटेड संपूर्ण अध्ययन करना चाहते हैं, पूरी की पूरी ipc का अध्ययन करना चाहते हैं, तो आप आई बटन पर क्लिक करें, यहाँ पर उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको तुरंत मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।